इन दिनों देहरादून के FRI में, Student of the Year 2 की शूटिंग अपने अंतिम दोर में है। इसी बीच अभिनेता टाइगा श्रॉफ शूटिंग छोड़कर चुपके से मौल में पहुचे और महिला से मिलने के बाद एक प्रॉमिस लिया। सूत्रों के मुताबिक, टाइगा देहरादून में अपनी फिल्म बागी 2 को देखना चाहते थे। इसलिए रविवार को टाइगा हुड और मूंग में मास्क लगाकर बागी देखने क्रॉस रोड्स थित मौल पहुचे। यहाँ पारकिंग में टाइगा को महिला ने पहचान लिया। टाइगा ने उनके साथ फोटो की चाहे और किसी को उनके बारे में न बताने का प्रॉमिस लिया। टाइगा ने क्रॉस माल के मल्टी प्लेक्स में पीछे की सभी सीटे बुक कर आई थी। करीब धाई घंटे फिल्म देखने के बाद टाइगा अपने होटल लोट गए। फिल्म यूनित सुत्रों के मुताबिक जिस दिन वे देहरादून पहुचे थे तभी उन्होंने गश्रॉफ और अनन्या पांडे मुख्य भूमिका में है।